हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं विजय एजुकेशन। विजय परिवार में आपका स्वागत है। और अब मैं बात करने आया हूं haryana B S C nursing के बारे में। हरियाणा में बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल इन दोनों ही कोर्सेज में एडमिशन के लिए पीजीआईएमएस रोहतक के द्वारा और पीटीबीडी शर्मा यूनिवर्सिटी के द्वारा यूएचएसआर नाम से एक वेबसाइट है और इस वेबसाइट पर एग्जाम का सीईटी एंट्रेंस एग्जाम का शेड्यूल डाला गया था। यह शेड्यूल आज से ठीक एक महीने पहले डाला गया और उस एग्जाम के शेड्यूल के साथ इन्होंने सिलेबस भी डाला कि भाई हम जो एग्जाम करवाएंगे उसमें ये सिलेबस रहेगा। लेकिन इन लोगों ने बच्चों के साथ बहुत बड़ा धोखा किया। धोखा ये किया कि इन्होंने उस शेड्यूल में एंट्रेंस एग्जाम की जो डेट डाल रखी थी वो थी सोलह जून। इन्होंने कहा हम सोलह जून को एग्जाम करवाएंगे, लेकिन ये फॉर्म निकालना ही भूल गए। इन्होंने बच्चों के लिए फॉर्म ही जारी नहीं किए। कितनी शर्म की बात है, कितनी शर्म की बात है। आप अगर देखेंगे बच्चों तो वो मैं नोटिफिकेशन आपको दिखा रहा हूं स्क्रीन पे। ये वेबसाइट है, ओरिजिनल ऑफिशियल वेबसाइट, आप देख लो, है ना। ये पीजीआईएमएस दिख रहा है आपको, पीजीआईएमएस रोहतक और P T B D Sharma post graduate institute of medical science, है कि नहीं है बच्चों? बिल्कुल जी। और इसी वेबसाइट के ऊपर बच्चों इन्होंने ये पूरा सिस्टम कर रखा है, है ना। तो इसकी एक वेबसाइट तो बच्चों ये है। इस वेबसाइट पर मैं आपको कॉन्टैक्ट डिटेल भी बता रहा हूं, है ना। तो यहाँ पे इनके कॉन्टैक्ट डिटेल है, अलग अलग ईमेल आईडियां दी हुई है। यहाँ के जो डीन है, जो मेडिकल सुप्रिटेंडेंट है, डायरेक्टर है, जॉइंट डायरेक्टर है, सभी की जो है यहाँ पे आईडियां दे रखी है, है ना। आप यहाँ देख सकते हैं बच्चों। अब मैं आपको यहाँ पे बच्चों एक ये वाली जो ईमेल आईडी आपको दिख रही है, ये ईमेल आईडी बच्चों यहाँ के डीन की है। किसकी है ये ईमेल आईडी बच्चों? यहाँ के डीन की है। इस मेल आईडी का हम क्या करेंगे जी, अभी बताऊंगा, थोड़ी देर रुक जाओ आप, ठीक है ना बच्चों? बिल्कुल जी। अब देखिएगा, तो एक तो मैं अभी इस मेल आईडी का क्या करना है वो बताऊंगा, ठीक है ना। और दूसरी बच्चों आप देखिएगा तो मैं वो नोटिफिकेशन भी दिखा रहा हूं, साथ में कुछ प्रूफ भी दिखा रहा हूं।
तो बच्चों ये इनकी ओरिजिनल ऑफिशियल साइट है और इसी साइट की एक और कॉपी है, क्योंकि ये वेबसाइट, ये देखिएगा, ये दोनों सेम ही वेबसाइट है, एक ही वेबसाइट है, दोनों ही गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा की है, Pandit Bhagwat Dayal Sharma university of health science. ठीक है। अब बच्चों इन्होंने क्या किया, इस वेबसाइट पे, वेबसाइट किस नाम से है, U H S R A C dot in, इस नाम से वेबसाइट है, आप देखिएगा। और इसी वेबसाइट पे बच्चों फॉर्म भरे जाते हैं। यही वो वेबसाइट है जहां पे फॉर्म का लिंक आया था। ओके, बिल्कुल। तो देखो बच्चों, इस वेबसाइट पे मैं आ गया हूं। इस वेबसाइट पे आने के बाद मैंने एकेडमिक पे क्लिक किया है, इधर भी एडमिशन लिखा हुआ है, मैंने एडमिशन पे क्लिक किया। जैसे ही मैंने एडमिशन पे क्लिक किया है, मेरे सामने ये इंटरफेस खुला है बेटा। इधर देखो, इधर ऊपर से नंबर दो पे लिखा हुआ है एग्जाम नोटिस फॉर सी ई टी दो हज़ार चौबीस पच्चीस। बच्चों बीएससी नर्सिंग, पैरामेडिकल और फिजियोथेरेपी में एडमिशन के लिए हरियाणा में जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसे सी ई टी बोलते हैं। और हरियाणा से जिन बच्चों को बीएससी नर्सिंग कोर्स करना है, पैरामेडिकल कोर्स करना है, फिजियोथेरेपी कोर्स करना है, उसके ट्वेल्थ में बायोलॉजी सब्जेक्ट होना बहुत जरूरी है। क्लियर बात है? तो आपके ट्वेल्थ में बायो होनी चाहिए, मिनिमम एज आपकी सत्रह साल होनी चाहिए, है ना। आप फॉर्म भर सकते हैं। तो इन्होंने ये नोटिफिकेशन जारी किया बेटा, सत्रह मई को ये नोटिफिकेशन आया था, आप देख लो। और ये इसके नोटिस के नंबर है, ये देख लो, आप नोट कर सकते हो। अब बच्चों देखो, देखे इस नोटिफिकेशन में इन्होंने लिखा क्या है, देखो इन्होंने कहा exam notice for C E T. इन्होंने कहा है कि the tentative date for common entrance test for U G courses B S C nursing, B P T, paramedical, B S C M L T, B S C O T, B S C optometry, B S C radiography, ये सारे कोर्सेज बताए हैं कि हम जो है इन सभी कोर्सेज का एग्जाम कब करवाने वाले हैं। Date of common entrance examination for various courses sixteen June twenty twenty four. इन्होंने कहा कि हम सोलह जून को एग्जाम करवाएंगे। और नीचे इन्होंने बच्चों को कहा कि ये सिलेबस हमने इनक्लोज किया है, साथ में हमने सिलेबस अटैच किया है, आप अपनी तैयारी शुरू कर दो। अब बच्चों ने क्या किया, सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी शुरू कर दी, है ना। ये इन्होंने नीचे यहाँ पे सिलेबस भी डाल रखा है और इधर पेपर पैटर्न भी डाल रखा है। जैसे B S C nursing, paramedical, physiotherapy का कंबाइन एग्जाम होता है, तो ये इनका पेपर पैटर्न है। एग्जाम का मीडियम इंग्लिश रहता है, पेपर बच्चों तीन घंटे का रहता है और पेपर के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीन सब्जेक्ट से एक सौ अस्सी क्वेश्चन एक सौ अस्सी मार्क्स के। There will no negative marking, negative marking नहीं होती है। और सिलेबस इलेवेंथ और ट्वेल्थ का, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अकॉर्डिंग पूरा पेपर आता है। और ये इनका पूरा सिलेबस डाला हुआ है इधर।
ये आप देख सकते हो, ये सिलेबस इन्होंने यहाँ पे डाल दिया है बच्चों। ये देखिएगा, यहाँ से सिलेबस इन्होंने अटैच किया है। ये देखो, ये इनका बच्चों पूरा सिलेबस है, दिख रहा है आपको। ये इलेवेंथ और ये ट्वेल्थ, ये इलेवेंथ ट्वेल्थ की फिजिक्स के चैप्टर हैं, फिर ये इलेवेंथ और ये ट्वेल्थ केमिस्ट्री के चैप्टर हैं। ठीक है बच्चों, बिल्कुल जी। अब इधर देखिएगा, ये इलेवेंथ और ये ट्वेल्थ, ये बायो के चैप्टर है। और इधर इन्होंने नीचे डिटेल्ड सिलेबस भी दे दिया है। जो एन सी ई आर टी ने चैप्टर रिमूव कर रखे हैं, इन्होंने वो चैप्टर भी दिए हैं, तो कुछ भी डिलीट नहीं होगा, फुल सिलेबस आएगा, ऐसा इन्होंने कहा है। लेकिन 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 ये बात तो ठीक है, लेकिन इन्होंने जो डेट बोली ना कि हम एग्जाम सोलह जून को करवाएंगे, डेट तो चली गई। यूनिवर्सिटी सोई हुई है अभी भी नींद में। यहाँ की टीम को नींद आ गई होगी या वो इन बच्चों को भूल गए होंगे। हरियाणा के लगभग पचास से साठ हजार बच्चे और उनके अभिभावक इस उम्मीद में बैठे हैं कि मेरी बेटी का, मेरे बेटे का फॉर्म आएगा और हम भरेंगे। और कुछ लोगों को तो शक होने लगा है कि कहीं सोलह तारीख को डेट तो नहीं निकल गई, कहीं सोलह जून को चुपके चुपके एग्जाम तो नहीं करवा दिया यूनिवर्सिटी ने, क्योंकि डेट तो सोलह जून दी हुई थी। अब कितनी शर्म की बात है, ये लोग एक नोटिफिकेशन नहीं डाल सकते वेबसाइट पे। इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी है, चलो लेट हो गया हम मानते हैं, बहुत सारे कारण हो सकते हैं देरी के। अरे भाई लेट हो गया तो वेबसाइट पे तो डालो कि सोलह तारीख की जो डेट है वो हम बदल रहे हैं। कितनी शर्म की बात है कि आपने सोलह डेट दे दी, आप उसे चेंज भी नहीं कर रहे हैं और आप नया नोटिफिकेशन भी नहीं डाल रहे हैं। तो क्या विचार है आपका? अब अब अगर आप फॉर्म जारी नहीं करोगे तो फिर बच्चों के तो सेशन ही लेट हो जाएंगे। फिर आप कब काउंसलिंग करवाओगे, कब एडमिशन दोगे और कब बच्चों की पढ़ाई शुरू होगी? बड़ी शर्मनाक बात है ये तो। इस चीज को कोई एक्सेप्ट नहीं कर सकता। मेरा क्लियरली निवेदन है यूनिवर्सिटी की टीम से, आप अपना फिक्स शेड्यूल रखिए। ऐसे बच्चों के साथ में मजाक नहीं होना चाहिए। बच्चों को क्लियरिटी पता होनी चाहिए। बच्चे अगर अंधेरे में रहेंगे, बच्चों को ही अगर जानकारी नहीं होगी तो वो पढ़ ही नहीं पाएंगे। उनके दिमाग में बार बार एक ही चीज आ रही है कि सोलह को एग्जाम है, सोलह को एग्जाम है, सोलह को एग्जाम है। आपने फॉर्म ही जारी नहीं किया। तो इसलिए हमारा अभी भी आग्रह है, जितने भी यूनिवर्सिटी के जो अधिकारी हैं, जो एग्जामिनेशन सेक्शन के हेड हैं, जो डीन सर है, हम सभी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप तुरंत फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस स्टार्ट करवाइए। आप वेबसाइट में नोटिफिकेशन डाल के ये बताइए कि कब फॉर्म आएंगे, कब एग्जाम होंगे, ताकि बच्चे उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को करते रहें, ठीक है। और हमें तुरंत फॉर्म चाहिए वेबसाइट पे, हम हमारे सेशन को लेट नहीं करना चाहते बच्चों। इसके लिए हम सोशल मीडिया पे मुहिम चला रहे हैं। ट्विटर के माध्यम से बेटा, ट्विटर के माध्यम से मैंने जो है बेटा इस यूनिवर्सिटी के द्वारा ये जो पूरा कहीं ना कहीं जो लापरवाही हुई है, मैंने ट्वीट किया है बेटा। मैं सोशल मीडिया के द्वारा इस मुद्दे को उठा रहा हूं, आप इसे शेयर करते रहें। बस मेरा एक ही निवेदन है, आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, मीडिया चैनल्स तक पहुंचाएं, ठीक है ना, बिल्कुल, ताकि बच्चों एक सिस्टमेटिक यूनिवर्सिटी का शेड्यूल बने। ऐसे मनमानी नहीं होनी चाहिए, सिस्टम होना चाहिए, ठीक है ना। इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी लाखों बच्चों के साथ लापरवाही नहीं कर सकती। ये बच्चों यहाँ के डीन की ईमेल आईडी है, आप देख सकते हो, है ना। आप एकदम सिस्टमेटिक ढंग से इस पे ईमेल लिख सकते हो, ठीक है ना। D E A N P G I M S at the rate H R Y dot N I C dot in. इस पे तो कम ही ईमेल करने हैं आपको, ज़्यादा नहीं करने हैं बेटा, ठीक है ना। इस पे जो भी ईमेल करे वो पूरे डिटेल के साथ मेल करे। इस पे जो भी बच्चा ऊपर वाली मेल आईडी पे मेल करे, मेरा उनसे निवेदन है कि वो ये नोटिफिकेशन का ये वाला इतना पेज साथ में स्क्रीनशॉट लेके अटैच करे और ये लिखे कि P G I M S के द्वारा सी ई टी की डेट सोलह जून फिक्स की गई, लेकिन अभी तक हमारे फॉर्म भी रिलीज नहीं हुए हैं, तो हमारे फॉर्म कब आएंगे और एग्जाम कब होगा, हमें शेड्यूल जारी करके जानकारी दें। बहुत ही सभ्य भाषा और बहुत ही व्यवस्थित चीजें इनसे पूछनी है, क्वेश्चन करना है इनसे। जितने ज्यादा हम क्वेश्चन करेंगे उतना ही तुरंत इनका रिप्लाई आएगा बच्चों, और ये वेबसाइट को अपडेट करेंगे, तुरंत नोटिफिकेशन डालेंगे, है ना। क्योंकि सोए हुए लोगों को जगाना पड़ता है और आज के ज़माने में जगाने के लिए ईमेल करने पड़ते हैं, सोशल मीडिया पे ट्वीट करने पड़ते हैं, वीडियोस बनाने पड़ते हैं, ठीक है। आज के समय में बच्चे मांग कर रहे हैं, टीचर मांग कर रहे हैं और यूनिवर्सिटी के लोग सोए हुए हैं। हम डिमांड करके, आंदोलन करके, आवाज उठा के फिर एग्जाम करवाते हैं। कौन से दिन आ चुके हैं, ठीक है, समझ नहीं आ रहा। जिम्मेदार लोग अपना काम क्यों नहीं कर रहे हैं, यह भी कोई तरीका है क्या, ठीक है ना। अब देखिएगा, सबसे मेन बेटा इनकी मेल आईडी यही है, इसी मेल आईडी को ये लोग ऑपरेट करते हैं, ठीक है ना। जो बोर्ड है ना बेटा एग्जामिनेशन, वो इस मेल आईडी को ऑपरेट करता है। तो मेरा निवेदन है कि इस मेल आईडी पे आप ईमेल करें। मेल आईडी फिर से देखें, A C A D E M I C at the rate U H S R dot A C dot in, इस मेल आईडी पे मेल करना है और इस पे लिखना है कि please release C E T twenty twenty four admission form for B S C nursing, paramedical and physiotherapy entrance exam. ठीक है ना, ये आपसे रिक्वेस्ट इनसे करना है। और आप इनको ये भी याद दिलाना कि आपने अपने ओल्ड शेड्यूल में सोलह जून एग्जाम की डेट बताई थी, अब आप बताइए एग्जाम कब कर रहे हैं और फॉर्म कब रिलीज कर रहे हैं। सभी बच्चा अपने अपनी तरह से कर सकता है मेल, हिंदी में लिख के भी कर सकता है, जरूरी नहीं है कि पूरी एप्लीकेशन टाइप करो, और कोई पेज पे एप्लीकेशन टाइप करके फोटो लेके भी भेज सकता है, ठीक है ना। तो सभी बच्चे इस पे ईमेल जरूर करें भाई, इस नीचे वाली मेल आईडी पे। और इसके अलावा विजय एजुकेशन का जो ट्विटर हैंडल है, आप ट्विटर पे जाके सर्च करिए विजय एजुकेशन, और वहां पर जाके बेटा, और हमारा ट्विटर हैंडल जो है वो विजय नर्सिंग के नाम से है, है ना। विजय नर्सिंग के नाम से सर्च करेंगे तो विजय एजुकेशन का ट्विटर पेज आएगा। उस पर हमने हरियाणा के लिए बच्चों ट्वीट कर रखा है, जिसमें हमने पीजीआईएमएस को भी साथ में टैग किया है, हरियाणा के सीएम को टैग किया है, है ना, बीटीबीडी शर्मा को टैग किया है, है ना, गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा को टैग किया है, ठीक है ना, आईएनसी और वहाँ की जो भी नर्सिंग एजेंसियां हैं उनको भी टैग किया है। बच्चों हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले कि यूनिवर्सिटियां भी अब लापरवाह हो चुकी है, अब यूनिवर्सिटी में भी कहीं ना कहीं जिम्मेदारी नहीं रही बच्चों के प्रति, है ना, ये भी जिम्मेदार बर्ताव नहीं करती है और इसलिए हमें आवाज़ उठानी पड़ती है। तो इस मुद्दे को हमें और बड़ा बनाना है बेटा। अगर ये लोग आने वाले इस जून के लास्ट वीक तक फॉर्म रिलीज नहीं करते हैं बेटा, तो इस मुद्दे को अपन और बड़े स्तर पर उठाएंगे। तो मुझे भरोसा है कि हमारी आवाज़ यूनिवर्सिटी तक जाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। हजारों की संख्या में ईमेल गए, कॉल गए, तो इन लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है ना। ये देखिए आगे इनके मोबाइल नंबर भी है, इस पे आप कॉल भी करें, इस पर आप ईमेल भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा मेल और कॉल करके पूछें कि हमारे फॉर्म कब आएंगे, ठीक है बच्चों, बिल्कुल जी। अब देखिएगा बेटा, आप लोगों से मेरा निवेदन है कि आप तैयारी में लगे रहें, आप अपनी तरफ से कोई कमी ना रखें। यह बच्चों पेपर पैटर्न है, ठीक है ना, सीईटी का। देखो जो सीईटी है बेटा, इसका ये पेपर पैटर्न है। चाहे आप बीएससी नर्सिंग की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप पैरामेडिकल की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप फिजियोथेरेपी की प्रिपरेशन कर रहे हो, सभी के लिए ये कॉमन एग्जाम होता है, जिसमें फिजिक्स के सिक्सटी, केमिस्ट्री के सिक्सटी, बायो के सिक्सटी, टोटल एक सौ अस्सी क्वेश्चन आएंगे, एक सौ अस्सी मार्क्स का पेपर होगा। पेपर इंग्लिश मीडियम में होगा और सिलेबस इलेवेंथ और ट्वेल्थ का आएगा, हंड्रेड परसेंटेज सिलेबस आएगा। जो डिलीटेड सेगमेंट है उससे भी क्वेश्चन आएंगे, ठीक है बच्चों। नेगेटिव मार्किंग पेपर में नहीं होगी, इसलिए सारे ही क्वेश्चन आपको अटेंड करने हैं। ठीक है बच्चों, बिल्कुल जी। तो तैयारी में लग जाइए, जम के तैयारी करिए बच्चों, मैं तो आपको बस यही कहने वाला हूँ, ठीक है ना, बिल्कुल जी। अब इसके बाद में अगर आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आप कैसे और कहाँ से कर पाएंगे। देखो बेटा, अगर मान लो आपके आज भी फॉर्म रिलीज होते हैं तो भी आपका एग्जाम बेटा लगभग पैंतालीस दिनों के बाद होगा। अब आप मान के चलिए बेटा, आपका जो एग्जाम है बीएससी नर्सिंग का जो ये एंट्रेंस एग्जाम है, ये लगभग अगस्त में होगा बेटा। कब होगा? अगस्त में आपका एग्जाम होगा। तो इसलिए मेरा निवेदन है, और लगभग आपके फॉर्म जो है बेटा, जहां तक मुझे लगता है कि हम अगर दबाव बनाएंगे तो पच्चीस जून या तीस जून तक हर हाल में इनको फॉर्म स्टार्ट करने पड़ेंगे। और फॉर्म स्टार्ट होने के लगभग चालीस से पैंतालीस दिन के बाद एग्जाम करवाना पड़ता है इनको, ठीक है ना। तो अगस्त में आपके बेटा जो है अगस्त के फर्स्ट या सेकंड वीक तक आपके एग्जाम हंड्रेड परसेंटेज हो जाएंगे। तब तक आप जम के तैयारी करो, डट के तैयारी करो। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो बढ़िया बात है, ऑफलाइन स्टडी कर रहे हो बढ़िया बात है। अगर आप ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो तो आप Vijay Education के साथ जुड़ के पढ़ो बेटा। Vijay Education ऐप के अंदर हरियाणा के बच्चों के लिए हमने बहुत शानदार सुविधा बच्चों दी है, एकदम नाम मात्र के चार्ज में। एक बच्चे को पढ़ाने के लिए ऐप का जो चार्ज लगता है वो फोर नाइन्टी का है। फोर नाइन्टी में बूस्टर के नाम से टेस्ट सीरीज भी फ्री है साथ में। फोर नाइन्टी में बेटा आपको जो है ब्रह्मास्त्र के नाम से क्रैश कोर्स भी मिल रहा है, है ना। इस ब्रह्मास्त्र क्रैश कोर्स में जो है वन शॉट क्लासें आपको मिल जाएगी, वन शॉट क्लासें सारी रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको मिल जाएगी, बाई लैंग्वेज। साथ में उनके प्रॉपर नोट्स मिलेंगे, साथ में प्रॉपर टेस्ट मिलेंगे, साथ में प्रॉपर डी पी पी मिलेगी, मॉडल पेपर मिलेगा, प्रीवियस ईयर के पेपर और उनका सॉल्यूशन मिलेगा, टेस्ट और उनका सॉल्यूशन मिलेगा, डी पी पी और उनका वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा। मतलब इतना शानदार कंटेंट मिलेगा बेटा। और इस तरह का कंपाइल किया हुआ कंटेंट कंटेंट है कि आप तीस दिन के अंदर, तीस से पैंतीस दिन में बच्चों एक बार अपने पूरे सिलेबस का रिवीजन कर पाओगे। इस तरह से हमने पूरा सिस्टम तैयार कर रखा है। अब भी इन बैच में लाइव क्लासें चल रही है, हम चैप्टर वाइज एम सी क्यू और थ्योरी के द्वारा अगेन रिवीजन करवा रहे हैं। तो आप अभी जुड़ जाइए, आज ही जुड़ जाइए। इस बैच को बाय करना हो तो Vijay Education ऐप पे जाके Vijay Education ऐप में अपना मोबाइल नंबर डाल के, ठीक है ना, इस बैच पे क्लिक करना और नीचे आपको I am interested का ऑप्शन दिखेगा, जिस पे क्लिक करते ही पेमेंट का लिंक आता है बेटा आपके नंबर पे, और सीधा आप उस लिंक पे क्लिक करके पे करोगे तो बैच चालू हो जाएगा। Vijay education dot com website पे जाके पहले बैच चालू कर सकते हो, बैच को बाय कर सकते हो, फिर Vijay Education ऐप में जाके लॉगिन करके क्लास देख सकते हो। ऐप डाउनलोड करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये Vijay Education ऐप बेटा आप अपने मोबाइल में टैब के अंदर, कंप्यूटर के अंदर, iOS में चला सकते हो, ठीक है ना। और ज़्यादा जानकारी के लिए ये helpline नंबर है nine six seven two seven two one two two nine. आप इन नंबरों पे बेटा कॉल भी कर सकते हो, ठीक है, व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हो। सबसे बड़ी बात है, बहुत सारे बच्चों की डिमांड है बुक्स की, तो अगर आप बुक्स ऑर्डर करना चाहते हो तो विजय एजुकेशन की तरफ से एक बच्चा हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में एक साथ ये बुक्स हमने लॉन्च की है। दो सौ निन्यानवे रुपये इसका चार्ज है, है ना, जिसमें इस बुक्स की डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, डिलीवरी का चार्ज हम दे के भेजते हैं, ठीक है ना। तो आप अपने घर तक अगर बुक्स मंगवाना चाहते हो तो सात दिन में बुक्स की डिलीवरी हो जाती है। ट्यूशन प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छी बुक्स है, आज ही ऑर्डर कर सकते हो। बुक्स के लिए बच्चों अलग से helpline नंबर है, स्क्रीन पे दिख रहे हैं, इन नंबरों पे आप व्हाट्सअप एड्रेस भेज दीजिएगा, विजय टीम यहाँ से आपकी बुक्स रवाना कर देगा, ठीक है ना। दूसरा तरीका है Vijay education dot com website पे जाके बुक्स ऑर्डर कर सकते हो। तीसरा तरीका विजय एजुकेशन ऐप में जाके भी बुक्स ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है ना बच्चों, बिल्कुल जी। अब इतनी बात आपके समझ में आ गई होगी। अब बच्चों देखो देखें, मैं बस जाते जाते अब बड़ी बात यही कहना चाहता हूं, ठीक है, तैयारी करते रहना बेटा। यूनिवर्सिटी ने लापरवाही की है, हम सब मानते हैं, और मैं पहले भी इस मुद्दे को उठा चुका हूं, है ना, और मैं चाहता हूं इस मुद्दे को हम और उठाएं। जितनी इस बात को बड़ी बनाएंगे तब हमारे फॉर्म आएंगे, क्योंकि बच्चों ये गवर्नमेंट सर्वेंट, ये गवर्नमेंट अधिकारी, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा काम थोपा होता है, ये हकीकत है। जब इनके ऊपर काम का लोड बहुत ज़्यादा आता है बेटा, तो कई बार क्या होता है कि ये कोई ना कोई एक आध चीज़ पीछे छोड़ हो सकता है, जानबूझ के नहीं छोड़ी है ना, हो सकता है सभी की गलती ना रही हो, किसी एक आध की गलती से ऐसा हुआ हो, है ना। एग्जैक्ट जो भी हुआ है इससे लॉस बच्चों का होता है। अगर मान लो कि एग्जाम एक महीने लेट हुआ तो एक महीने आपकी पढ़ाई का लॉस होगा, फिर जो डिग्री आपकी चार साल में कंप्लीट होनी चाहिए वो कुछ महीनों में कंप्लीट होगी, चार साल दो महीने, चार साल तीन महीने। क्यों हमारा ज़्यादा टाइम लगे, टाइम पे हो हमारा पूरा सिस्टम, हम ही तो यही चाहेंगे। तो इसलिए बच्चों दबाव भी बनाना है, लेकिन पढ़ना भी है, डट के मेहनत करनी है। डेली दस से बारह घंटे पढ़ो, जम के मेहनत करो, शानदार पढ़ाई करो। विजय एजुकेशन ऐप में टेस्ट होते हैं, उन टेस्ट को दो, मॉडल पेपर डले हुए हैं, उन मॉडल पेपर को प्रैक्टिस करो, है ना। और कुछ फ्री कंटेंट भी डला हुआ है बेटा, ऐप में जाके, ऐप जब डाउनलोड करोगे, थ्री डॉट पे ऊपर क्लिक करोगे तो फ्री स्टडी मटेरियल में मॉडल पेपर भी है, कुछ टेस्ट भी फ्री में है, कुछ पी वाई क्यू भी डले हुए हैं, आप उनको भी पढ़ सकते हो, है ना। बिल्कुल जी, तो ये भी मेरा एक निवेदन है। और सबसे बड़ी बात बता बच्चों, बड़ी बात यह है कि देखो, अगर आप भरोसा रखोगे ना तो आपका सिलेक्शन आराम से होगा। मैं उदाहरण देना चाहता हूं, कल ही रिजल्ट आया था एम्स का, एम्स की तैयारी बहुत सारे संस्थान करवाते हैं और उनमें से विजय एजुकेशन भी है। बच्चों, विजय एजुकेशन ने ईमानदारी से बच्चियों को पढ़ाया, बड़े ही प्रेम से, एक परिवार जैसा, एक फैमिली जैसा माहौल रखा, डिसिप्लिन में पढ़ाया। और ज़्यादातर अपने विजय एजुकेशन में वही बच्चे पढ़ते हैं जो किसान परिवार के होते हैं, जो मजदूर परिवार से होते हैं, जो गवर्नमेंट स्कूल से ट्वेल्थ करते हैं, है ना। तो इस तरह के बच्चे जो वास्तव में ऑनेस्टी के साथ में, ईमानदारी के साथ में पढ़ पढ़ना चाहते हैं, है ना, इस तरह के जो सामान्य परिवार के बच्चे हैं वो विजय एजुकेशन से जुड़े हुए थे। जानते हो इस बार क्या हुआ? एम्स का रिजल्ट आया और एम्स में टोटल अट्ठारह कॉलेज है एम्स के। उन अट्ठारह कॉलेज में जितनी सीटें हैं ना, उनकी लगभग आधी सीटों पर विजय एजुकेशन ने और विजय एजुकेशन की शेरनियों ने जीत हासिल की है, सिलेक्शन लिया है, जो कि अपने आप में ऐतिहासिक है बेटा, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। तेरह सौ सीट है एम्स की, उन तेरह सौ में से पाँच सौ से भी ज्यादा सीट, एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, सौ नहीं, है ना। दस सिलेक्शन भी बड़ी बात होती है बेटा, बीस भी बड़ी बात होती है, पांच भी बड़ी बात होती है। और यहाँ पर पाँच सौ से भी ज्यादा बेटियों ने एक साथ बेटा सिलेक्शन लिया है। मैं इन तमाम बहनों को बधाई देना चाहता हूं। आप देखिए बेटा, और बढ़िया शानदार रैंक से, ठीक है ना, अच्छी रैंक से, है ना, क्योंकि किसी भी कैंडिडेट की रैंक अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में पांच हजार के अंदर, एस सी एस टी में आठ हजार के अंदर, जनरल के अंदर दो हजार के अंदर, ठीक है, और ओ बी सी में तीन हजार के अंदर होती है तो एम्स कॉलेज मिलता है। आप देख सकते हैं ये बेटियां, देखिएगा एक हजार रैंक है मुस्कान मिश्रा, ठीक है ना। देखिए आठ सौ पैंतालीस रैंक है जैनुल इमाम, देखिएगा आप दो सौ सतहत्तर रैंक है वर्षा, है ना। देखिएगा बेटा, इनमें बहुत सारी बच्चियां हरियाणा की है, राजस्थान की है, यू पी की है, एकदम सामान्य परिवार की, किसान परिवार की बेटियां हैं, छोटे शहरों से आने वाली, ठीक है, गांवों से आने वाली बेटियां हैं, है ना। इनके माता पिता कोई बहुत बड़े बिजनेसमैन नहीं है, है ना। सामान्य परिवार की बेटियों ने इस बार जो है एम्स के अंदर सिलेक्शन लिया है, जो कि बहुत बड़ी बात है। पहले बड़ी बड़ी सिटी के जो बच्चे थे वो सेलेक्ट होते थे, जिनके माता पिता मेडिकल फील्ड से आते हैं उनके बच्चे ज्यादा सेलेक्ट होते थे, लेकिन इस बार जो है एकदम मामला उलट गया है बेटा, ठीक है ना। आप देख सकते हैं जैसे कि चारू चौधरी जी बारह सौ चौवालीस रैंक है, है ना, एक सौ नवासी रैंक पूनम है बेटा, ठीक है ना। ये देखिएगा दो हजार सात सौ चौपन रैंक है खुशी है बेटा, ठीक है ना। इसी तरह से चार हजार चार सौ तिरानवे रैंक रिया है, है ना। इसी तरह से इक्यानवे रैंक सुमन चौधरी है जोधपुर राजस्थान से। इसी तरह से छह सौ अड़तालीस रैंक है बेटा रितिका है, है ना, बिल्कुल स्क्रीन पे दिखाते रहे साथ में, है ना। इसी तरह से बेटा देखो निन्यानवे पॉइंट आठ परसेंटाइल चौदह सौ इकतीस रैंक अंशु है, है ना, बिहार से। इसी तरह से बेटा देखो निकिता शर्मा है, ठीक है ना, ग्यारह सौ पिचहत्तर रैंक। इसी तरह से आप देखिएगा बेटा, है ना, अन्वेषा चक्रवर्ती वेस्ट बंगाल से एक सौ इक्यावन रैंक है। इसी तरह से बेटा चार सौ पैंतालीस रैंक ज्योत्सना है बाड़मेर राजस्थान से।
इसी तरह से बेटा नौ सौ चौरानवे रैंक खुशी जांगिड़ है झुंझुनू राजस्थान से। इसी तरह से बेटा आप देख सकते हैं मुस्कान शर्मा पाँच सौ बानवे रैंक है ना। इसी तरह से जो है दिलशान खान नौ सौ सड़सठ रैंक। इसी तरह से बेटा खुशी परमार धौलपुर राजस्थान चार सौ इकतीस रैंक। इसी तरह से आठ सौ अट्ठासी रैंक काजल है, है ना। इसी तरह से बेटा लकी, ठीक है ना, पाँच सौ जो है रैंक। इसी तरह से एक सौ तीन रैंक सानिया रहमान। इसी तरह से बेटा देखिएगा आफरीन खातून, ठीक है ना, पंद्रह सौ सोलह रैंक। इसी तरह से बेटा देखिएगा पंद्रह सौ चौवालीस रैंक समरदिता शेट्टी, है ना, वेस्ट बंगाल। इसी तरह से बेटा थर्टी नाइन रैंक प्रीति, ठीक है ना। इसी तरह से बच्चों ग्यारह सौ उनतीस रैंक है ना अनुष्का, ठीक है। इसी तरह से बेटा आप देखिएगा ज्योत्सना जोशी, ठीक है ना, पाँच सौ इक्कीस रैंक। इसी तरह से सत्रह सौ उनसठ रैंक सुस्मिता बिहार से। इसी तरह से बेटा एक सौ नब्बे दोसा पूजा शर्मा, है ना। इसी तरह से बेटा पाँच सौ इकहत्तर अदिति, है ना, बिहार से। इसी तरह से बेटा जो है कोचीन केरला से ग्यारह सौ इक्यावन तुषारा, और भी बहुत सारे हैं जिसमें हरियाणा के भी है, राजस्थान के, उत्तराखंड की बच्चियां हैं, हिमाचल प्रदेश की बेटियां हैं, ठीक है ना। क्योंकि यूट्यूब की एक फिक्स लिमिटेशन है, उससे ज्यादा हम पोस्ट ही नहीं कर सकते एक दिन में, ठीक है ना, बिल्कुल। तो मैं इन बच्चियों से आपको कहता हूं कि आप इनसे प्रेरणा लीजिए। ये हमारी बेटियां हैं जिन्होंने इसी विजय परिवार से जुड़ के तैयारी की और ये ऐतिहासिक रिजल्ट दिया। आज विजय परिवार का हर एक सदस्य खुश है कि वास्तव में जितना हमने सोचा नहीं था उससे दो गुने से भी ज्यादा संख्या में आज बेटियों का सिलेक्शन हुआ है। मैं इस सिलेक्शन का श्रेय इन बच्चियों के माता पिता को देना चाहता हूं कि वास्तव में आज बेटियां जिस भी मुकाम पर है इसका मुख्य कारण उनके मम्मी पापा है। मैं उनके मम्मी पापा को बधाई देना चाहता हूं, ठीक है ना। और साथ ही साथ मैं इन बेटियों की मेहनत को प्रणाम करता हूं, क्योंकि चाहे विजय एजुकेशन कितनी भी मेहनत करवा लेता, अगर बच्चियां शेड्यूल बना के नहीं पढ़ पाती तो शायद आज ये स्कोर नहीं आता। मैं आपको भी कहना चाहता हूं बच्चों, अभी भी वक्त है, अभी भी समय है, जम के पढ़िए, मेहनत करिए, आगे बढ़िए, हिम्मत नहीं आ रही है, यकीन मानिए आपका सिलेक्शन होगा बेटा। अगर आप विश्वास रखेंगे, आप डेली रेगुलर पढ़ेंगे, एक शेड्यूल बना के पढ़ोगे, सिस्टमेटिक स्टडी करोगे, टारगेट बना करके डेली फिक्स टारगेट बनाइए, इतना तो मुझे आज पढ़ना है और उतना पढ़िए, ठीक है। हरियाणा के बच्चे हो, ठीक है ना, हरियाणा के बच्चों के अंदर कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि हरियाणा का जो बच्चा होता है ना, ठीक है ना, वो तो जन्मते ही छठी पास होता है, ऐसा एग्जाम्पल देते हैं, ठीक है ना। तो हरियाणा नाम में ही जो है कहीं ना कहीं समृद्धि है, उज्जवल भविष्य की कामना इसके नाम में भी है, ठीक है ना। तो इसलिए बेस्ट ऑफ लक, मेहनत करो, आगे बढ़ो, ठीक है ना, और खुश रहिए, सबसे बड़ी बात है, ठीक है, बिल्कुल। और आवाज को उठाते रहिए, इस आवाज को बुलंद करते रहिए और खुद को भी बुलंदी पर रखिए। Thank you so much.